हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Market Gyan में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं एनटीपीसी ग्रीन के आईपीओ के बारे में। देखो यहाँ पर जेफरीज, जो कि आपको पता है ग्लोबल ब्रोकरेज हाउस है, उनकी तरफ से एक बड़ा बयान निकल कर आया है। एनटीपीसी और एनटीपीसी ग्रीन को कवर किया है। क्या कुछ राय है, आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, मिल गया तो क्या करना चाहिए, नहीं मिला तो क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, सारी चीज़ों पर यहाँ पर बयान निकल कर आया है। एक एक करके सारी चीज़ों पर बात करेंगे। सबसे पहले जैसे एनटीपीसी आप देख लो, आ, जो इसका फ्राइडे के दिन की क्लोजिंग थी वो आपको हल्की फुल्की नेगेटिव देखने को मिली थी। आ, मार्केट ओपन होने के बाद हल्का फुल्का अपसाइड भी था, लेकिन फिर एक ड्रॉप के साथ यहाँ पर आपको क्लोजिंग देखने को मिली। तो मेन चीज़ क्या है कि अभी जो एनटीपीसी 431 पर ट्रेड कर रहा है, बात करी जा रही है कि आईपीओ आने से पहले पहले तक इसमें आपको 34% के रिटर्न्स मिल सकते हैं। 34% के रिटर्न्स जो हैं वो आपको इस स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। ये देखो मनी कंट्रोल की रिपोर्ट है, एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी का आईपीओ लिस्ट होने तक एनटीपीसी से मिल सकता है 34% के रिटर्न्स, यानी कि एक महीने के अंदर अंदर आपको 34% तक के रिटर्न्स जो हैं वो मिल सकते हैं, ऐसी उम्मीदें जो है वो लगाई जा रही है। ब्रोकरेज फर्म जेफरीज इंडिया का मानना है कि एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी की लिस्टिंग से एनटीपीसी के शेयरों में 34% तक की तेजी आ सकती है, 34% तक का मोमेंटम अपसाइड में बन सकता है। जेफरीज इंडिया का एनटीपीसी को लेकर यह भरोसा है कि अगर एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी की लिस्टिंग होती है तो उसका फायदा एनटीपीसी को भी मिलेगा। और ऑब्वियसली जब भी parent company की कोई भी सब्सिडी कंपनी आती है, लिस्ट होती है, तो उसका फायदा parent company को भी होता है। शेयर मार्केट से पैसा बनाना एक आसान और सेफ रास्ता है। आईपीओ में निवेश करना ये बेस्ट ऑप्शन निकल कर आता है। और अगर आप छोटे निवेशक हैं तो बेशक आईपीओ में पैसा लगाना सही फैसला ही साबित होता है, लेकिन कंडीशन ये है कि वो आईपीओ जो है वो अच्छा होना चाहिए। अब 10 में से 8 आईपीओ ऐसे हो रहे हैं जो कि लिस्टिंग गेन दे के जा रहे हैं। Hyundai, NTPC green, Swiggy, ये आपको आने वाले टाइम में एंट्री दे सकते हैं, यानी कि इनका आईपीओ आपको देखने को मिल सकता है। वहीं एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी इसी महीने यानी कि नवंबर को अगर आप देखते हो तो 10,000 करोड़ रुपए का आईपीओ लॉन्च करने वाली है। अगर आप इस आईपीओ में पैसा लगा रहे हैं तो मुमकिन है कि आपको शेयर अलॉट हो या नहीं, लेकिन एनटीपीसी के शेयरों में पैसा जरूर बन सकता है, ऐसा यहाँ पे जेफरीज का मानना है। इनका मानना है कि एनटीपीसी के शेयरों में 34% तक की तेजी आ सकती है। इन्होंने बोला है कि एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी की लिस्टिंग से उसका फायदा एनटीपीसी को भी मिलेगा। इनके मुताबिक एनटीपीसी के शेयरों में कम से कम 11% तक तो पक्का भागेंगे, और अगर आप देखते हो तो सिचुएशन बेहतर रही तो ये शेयर 34 तक भी जा सकता है, यानी कि टारगेट प्राइस जो निकल कर आ रहा है वो आ रहा है 580 का।
यानी कि बात करी जा रही है 11 परसेंट से लेके चौंतीस परसेंट तक। अब जहाँ तक मुझे लग रहा है ये थोड़ा सा मुश्किल होगा एनटीपीसी जैसे स्टॉक के लिए। हाँ 11 परसेंट आपको ये ज़रूर भागते हुए नज़र आ सकता है। ओवरऑल 15 से 20 परसेंट तो आप लेकर चलो, ये आप मानकर चल सकते हो। तो मैं तो हमेशा कंजर्वेटिव ही चीज़ें आपको बताता हूँ, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो जाए तो, तो वेल एंड गुड है, बट उससे पहले आप कंजर्वेटिव साइड पर चलोगे तो आपको ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं होंगी और फिर आपको जो है वो लॉस भी थोड़ा सा कम होता है। अब इस तेज़ी का जो रीज़न है वो क्या बताया, तो देखो इसकी वजह है कि भारत में जो लिस्टेड रिन्यूएबल एनर्जी जनरेशन वाली लिस्टेड कंपनी बहुत कम है। NTPC Green energy की ऑपरेशनल कैपेसिटी फिलहाल आप यहाँ पर देख पा रहे होगे, इसमें 3.1 गीगावाट सोलर है और 100 मेगावाट जो है वो विंड है। और जो लिस्टेड कंपनी है सुजलॉन, उसकी कैपेसिटी विंड में ज़्यादा है। कंपनी का प्लान 2032 तक इस कैपेसिटी को 19 गुना बढ़ाकर 60 गीगावाट करना है, यानी कि प्लानिंग तो बहुत तगड़ी है, इसमें कोई डाउट नहीं है। यानी कंपनी हर साल 44 परसेंट का कैगर जो है वो ग्रोथ करना चाहती है। अब जब स्ट्रेटेजी इतनी बेहतरीन सोची हुई है, अगर एग्जीक्यूशन सही डायरेक्शन में हो जाता है तो डेफिनेटली अचीवमेंट भी हो जाएगा। NTPC Green energy के डीआरएचपी के मुताबिक कंपनी 10,000 करोड़ रुपए का फ्रेश इश्यू लाने वाली है। एज्यूमिंग कंपनी 10 से 15 परसेंट का स्टेक डाइल्यूशन करती है, जबकि एनटीपीसी के रिन्यूएबल एनर्जी बिजनेस का वैल्यूएशन कोल सेगमेंट के मुकाबले दुगना प्रीमियम पर है। इस हिसाब से NTPC Green energy की अच्छी लिस्टिंग का फायदा एनटीपीसी को भी होते हुए नजर आ सकता है। ठीक है, तो यहाँ से ये पूरा जो इन्होंने एक्सप्लेनेशन दिया है कि आखिर एनटीपीसी ग्रीन की लिस्टिंग से कैसा फ़ायदा होगा एनटीपीसी को, तो वो पूरा यहाँ पर बताया है। यहाँ तो मैंने आपको जेफरीज का सिनेरियो बता दिया, बाकी और भी जो एनालिस्ट हैं वो भी बुलिश हैं, जिसमें अगर आप देखते हो तो आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ वो एनटीपीसी को भी रेटिंग बाइंग की दे रही है और उनके अकॉर्डिंग यहाँ पर जब आईपीओ आएगा तो डेफिनेटली आपको उसमें लगाना भी चाहिए। एनटीपीसी ने हाल ही में एक पचास मेगावाट का, जो कि 220 मेगावाट में से अगर आप देखते हो तो 50 मेगावाट का जो एक प्रोजेक्ट है वो स्टार्ट भी कर दिया है। अब एनटीपीसी जो ग्रीन एनर्जी है वो भी एक जॉइंट वेंचर में आई है, यानी कि स्पेसिफिकली बात कर रहे हैं उन्हीं की। तो यहाँ पर उन्होंने महात्मा फूले रिन्यूएबल एनर्जी और इंफ्रास्ट्रक्चर टेक्नोलॉजी के साथ एक जॉइंट वेंचर बनाया और इस जॉइंट वेंचर में अगर आप देखते हो तो बड़ी चीज़ें करने की प्लानिंग करी जा रही है। अब यहाँ पर पूरी जो डिटेल है आईपीओ की वो तो बाद में जब भी निकल कर आएगी तब हम लोग शेयर करेंगे, लेकिन उससे पहले कंपनी के बारे में कुछ जान लेते हैं। देखो NTPC Green energy limited जो है वो एनटीपीसी लिमिटेड की ही एक सब्सिडरी कंपनी है।
ये जो कंपनी है इसकी करंट जो कैपेसिटी है वो 3.4 गीगावाट है, जिसमें अगर आप देखोगे तो जो 22 गीगावाट अंडर कंस्ट्रक्शन है। अगर आप दोनों को मिला लोगे तो 25 गीगावाट से आपको जो सिनेरियो जो है वो ज़्यादा निकलते हुए नज़र आ जाएगा। एनटीपीसी का गोल है 2032 तक, यहाँ पर आप देख पा रहे होगे 2032 तक 60 गीगावाट का जो है अचीवमेंट कर लिया जाए। यानी कि यहाँ से देखो विज़न तो बहुत लंबा लिया हुआ है, अभी 2024 ख़त्म हो गई, उसके बाद आप देखो पाँच सात साल आपको टोटल देखने को मिल रहे हैं, तब 3.4 गीगावाट को 60 पर करना है, यानी कि बड़ा टारगेट तो इन्होंने यहाँ पर ले लिया है। ऑलरेडी एनटीपीसी इंडिया की लार्जेस्ट इंटीग्रेटेड पावर यूटिलिटी है, जिसकी इंस्टॉल कैपेसिटी 74 गीगावाट है और ओवरऑल पावर जनरेशन में इनके थर्मल, हाइड्रो, सोलर और विंड पावर प्लांट जो हैं वो इंक्लूड रहते हैं। फंडामेंटल्स अगर हम यहाँ पर देखते हैं इस कंपनी के तो देखो थर्ड लार्जेस्ट कॉन्ट्रैक्टेड कैपेसिटी है 15 गीगावाट की इस कंपनी की, और आपको ये रिन्यूअल पावर में काफ़ी ज़्यादा अच्छा सिनेरियो देखने को मिल रहा है। अगर आप यहाँ पर अदानी ग्रीन से ये थोड़ी सी पीछे आपको ज़रूर नज़र आती है, लेकिन लिस्टिंग के बाद हो सकता है पैसा जब अच्छा खासा आए तो इस चीज़ को भी इम्प्रूवमेंट कर लिया जाए। एनटीपीसी का जो ग्रीन ऑपरेशनल पोर्टफोलियो है वो 3.2 गीगावाट का है, जिसका E B I T D S 17 billion rupees है। फाइलिंग के बाद अगर आप देखते हो तो एन जी ई एल का जो 0.4 गीगावाट का सोलर प्रोजेक्ट है वो भी यहाँ पर स्टार्ट हो गया है। जब इनके क्वार्टर वन के रिजल्ट्स आए थे उसमें इन्होंने काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट जो है वो शो करा था। ग्रोथ अगर आप देखते हो तो यहाँ पर देखने को मिल रही थी। आ, अगर आप जैसे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स मार्जिन जो है वो 23.96 के आसपास जून क्वार्टर में नज़र आया, जबकि अगर हम फाइनेंशियल ईयर 2024 और फाइनेंशियल 2023 का मार्जिन देखें तो वो 17.56 और 31.49 है। यानी कि ओवरऑल फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है, बेहतरीन parent company है और साथ के साथ अगर आप देखते हो तो प्लानिंग अच्छी है। तो ओवरऑल आईपीओ की कॉल तो यहाँ पर बाइंग की आती है, लेकिन मिलना ना मिलना वो सबसे बड़ी दिक्कत है, क्योंकि आज के टाइम पे अगर आप 10-15 आईपीओ लगाते हो तब जाके आपको एक या दो आईपीओ मिलता है। कमेंट में आप अपनी भी आईपीओ की कहानी जरूर बताइए कि आपको पिछले कौन-कौन से आईपीओ जो हैं मिले हैं और कितने आपने अप्लाई करे थे। फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।